Guys there was some homework question about one anyone two one sorry guys one find two numbers whose sum is 24 and product is as large as possible ठीक है ठीक है ठीक है पहली बात तो न उसने ये कहीं पर भी नहीं बोला है कि positive होने चीए पर मैं ते असे को बता रहो obviously positive होने चीए कि दो negative numbers तो हो नहीं चकते बनने का sum 24 होगा नहीं और एक positive एक negative अगर रहा तो पक्का से product negative जाएगा उसका वो mathematical एपने को समझ में आ जाएगा बटसे मैं तो कैसी बता रहा था और सुने एक और चीए ये गलती से MCQ में अगर आ गया आना तो इसको options से कर लाना किसका sum पहले चारों का sum देखना 24 हो रहा ह अगर sum 4 का 24 हो रहा है तो फिर product देखना आना किसका अत्याद है खतम तो एक number मेरा x है दूसर नमबर मेरा 24-x है बटा मेरा function जो बन रहा है इसका product बन रहा है x into 24-x which is 24x-x2 मैंने differentiate किया इसको 24-2x is equal to 0 किया 24 is equal to 2x तो x की value आगी 12 उससे पर यह maxima यह minima मुझे पता नहीं है double differentiate किया बेटा मैंने तो minus 2 आ रहा था और उसमें अगर मैं 12 डालूँगा तो negative भी आ रहा है तो add 12 मुझे maxima मिलने वाला था hence the two numbers should be 12 and 24-12 मतलब 12 समझा तो sum 13 आएगा 24 और product maximum आएगा अगर पूसरा कितना maximum product possible है तो that is going to be 12 x 12 is 24 12-12 is 144 मैं बाद एक बार हुजा I'll give you time पूरिन का question number 2 anyone second का second the sum of two positive numbers is 20 find the number if the product of the square of one and cube of the other is maximum ठीक है sum 20 दिया गया है हम लोगो तो अगर एक number x है तो दूसरा number 20 minus x है find the sum of square of one and cube of other मैं को पहले को square निकाल रहा हूँ मैं जान पूछ के वैसे दूसरे को square निकाल रहा हूँ ज्यादा आस्तान हो जाएगा तो वैसा कर लूँ ठीक है तो इसका square plus इसका cube into इसका cube ठीक है यह जाएगा a square minus 2ab plus b square into x cube which is 400 x cube minus 40 x e power 4 plus x e power 5 यह मेरा function बन रहा है differentiate किया बेटा मैंने इसको इसको equal to 0 किया देखो 5 x square common निकल रहा है मेरा 240 x ने 240 sorry 240 minus 32 x plus x square is equals to 0 यहां से तो मेरा x के वाली 0 आ रही है पॉसर्टिब बोला हुआ था numbers तो वो कोई काम का नहीं बचा मेरे ले अब बेखो x square minus 32 x plus 240 is equals to 0 minus 12 minus 20 correct x minus 12 x minus 20 is equals to 0 तो x-value या तो 12 होनी चीए या तो x-value 20 होनी चीए अभी तक के अपने कोई idea नहीं है ठीक है ना अब रूप ज़ा अब double differentiate किये मैंने अब सुर्ण double differentiate नहीं इसको मत कर देना तुम्हारों जो f of x आया था इसको करना है double differentiate f-x जो आया था उसको differentiate करना पड़ा है एक को बार ठीक है 2400 x minus 16 32 48 480 x square plus 20 x cube अब देखो f double dash 20 डाल के देखो positive बार है negative बार है चो डेख बार f double dash 20 डाल के देख रहे है 2400 x 20 minus 480 x 20 का square plus 20 x 20 का cube गे आरा एफ 48 000 minus 480 निकालनी पड़ते ना पिटा तो वो यह ने वो positive बार है negative बार तो और और ली कैसे दिख रहा 20 x 20 x 20 x 20 is 1,60,000 अब माइनस मैं भी इसकी value positive या negative भी देखना चाहता हूं मैं plus 48 000 positive आ रही है तो यहाँ पे आ रहा है positive तो 20 बे मुझे मिल रहा है क्या minimum अब 12 बार बार रह देखते है 2400 x 12 minus 480 x 12 का square plus 20 x 12 का cube 12 का cube होता है 1728 ठीक है 144 x 480 is 69120 और यह केता है जाएगा 24 x 28800 plus 34560 minus 69120 सम्थिंग निगेटिव में आ रहा है तो implies 12 में मुझे मिलेगा maximum क्या मुझे उन्होंने वही बहुत है maximum बताओ maximum ही बहुत है ना हाँ तो देखो अब मेरी values क्या क्या हो जाएगी एक नमबर हो जाएगा 12 दूसर नमबर हो जाएगा मेरा 8 समझा अगर मान लो कोई बच्चे ने 20 मैंने चेक ही नहीं करना चाहिए था हाँ हो है मैं नोटे से नहीं किया दूसर नमबर 0 हो गया था 20 चेक करना ही नहीं पड़ता था आप लोगो आप लोगो को पर सुमरे आंसर भी 8 और 12 भी नमबर सार 8 और 12 भी आते थे सिचल इल गिव यू सम ताम तो सोल्ट इस वन तू पहले एक बाग लिए होबंग डिसकस कर लो जाबको पास मिन दूंगा जित्ता उनको लिखने वस शीज़े वेश्चिन अबर 3 ने वान अब देखो दो नमबर का प्रोड़क 16 बोला ना उसने तो अगर एक X है तो दूसर 16 अपन X है फिर क्या बोला आ गया उसने तो यह प्लस यह स्क्वेर मैंने ऐसा बना लिया है यह मेरा फंक्शन है इसको मिनिमाईज करना है मुझे डिफ्रेंशेट किया माइनस 16 अपन X स्क्वेर प्लस 2X यह डाश एक हुआ इसको इकोल टू 0 किया तो माइन 16 अपन च्वेर प्लस 2x स्क्वेर इसक्वेर इसको शो जीरो 2 X क्यू इसको 16 X क्यू इसको 8 एक्सक्यव यह यह गाई डिफ्रेंशेट किया में एक्था जीरोस 2 y2 इसकोड़ ग्रिफ्रेंशेट किया इसको सटीव यह नंबर से और क्या जाएगे 2 and 8, समझा? पिर उसमें, प्रोड़क्ट बहुत था, प्रोड़क्ट था, तो टू नंबर शुट भी 16, तो कर एक नंबर A है, X है, दूसरा नंबर Y है, तो X into Y is 16, तो Y की वाल जाएगी 16 upon X, तो उस जगह पे यह सरी जाना है, यह, that was third का second वाला, fourth question anyone, yes, find two positive numbers, whose sum is 16 and sum of whose cube is minimum, sum is 16 बोला है न उसने, तो एक नंबर X है, दूसरा है 16 minus X, and sum of cubes बोल रहा है न, तो देखो, मेरा function क्या जाएगा, यह cube plus 16 minus X का whole cube, मैं तो इसी बोलो, क्या idea दो गया, खोलो मत, क्या होला, हाँ हाँ, वो ही बोल रहा हूँ, हाँ, खोलो मत, यहीं से differentiate करके, equal to zero कर लाता है अपन लोग, देखते हो से कुछ फाइदा हो रहा है, मेरा इसाब से तो नहीं हो रहा है बहुत जादा, क्योंकि आखरी में खोलना पड़ी रहा है, बस इसको नहीं, वो square वाले खोलना पड़ जाएगा, ठीक है, तो यह हो गया, 3X square plus 3 into 16 minus X का whole square into 16 minus X का differentiation minus 1 हो जाएगा, बेरा, तो basically अलबी 3X square minus 3 into 16 minus X का whole square is equal to 0 हो रहा है, अब अगर मैं खोलूँगा भी इसको, वो 3, निकले काट दूँ क्याँ पर, तो X square minus 16 minus X का whole square equals to 0, अब तो नहीं और स्मार्ट तरीका, A square minus B square is equal to 0 था, तो A plus B into A minus B is equal to 0 हो जाएगा, इससे मेरा, तो गल्ती से हो गया है, हमेशा होगा ऐसा नहीं है, तो तो 16 into 2X minus 16 is equal to 0, तो X की वाली से 8 आ रही है, double differentiate किया बेटा मैंने, मेरा first differentiation ये था, ये first differentiation रदे मेरा ये था, तो मैंने double differentiate किया, 6X minus 6 into 16 minus X into 16 minus X का differentiation minus 1 हो था, ये plus 1 हो गया, X की वाली हो गया, 8 डालूँगा, तो ये क्योंकि positive बन रहे है, तो आंसा positive रहेगा, ठीक है, तो फिर F double dash 8 is positive, implies at X equals to 8, मेरा मिलेगा, minima, हाँ, minima मिलेगा, तो मैंने numbers या कर जाएगे, 8 and 8, समझाया है तक क्या, this was which one, 4th one, 5th नहीं दिया हुआ था, question 9th anyone, yes, a sheet of paper is to contain 18 cm square of printed matter, paper किता है भी हो, उसमा 18 cm square का printed matter होना चाहिए, ठीक है, तो देख डाइगराम के लिए, यह अगर 18 है, यह मैंने X लिया है, तो यह रहेगा 18 by X, तो margin on the top and bottom is 2 and sides is 1, तो देखो यह तेरा 2 है, यह तेरा 2 है, यह तेरा 1 है, यह तेरा 1 है, देख तेरा यह कहता 18 by X था, तो तेरा length समझ लिए कुछ 18 by X plus 4 हो चुका है, ब्रेथ तेरा X plus 2 हो चुका है, ठीक है, find the least रहना चाहिए, तो मेरा area का function क्या बन रहा है, 18 by X plus 4 into X plus 2, मैंने multiply किया तो 18 plus 36 by X plus 4X plus 8, which is 36 by X plus 4X plus 26, यह मेरा area F of X बन चुका है, आगे का कर सकता है, है, differentiate equal to 0, जो values है double differentiate उसमें डाल करेखाड़ेगा, किसी को यहां था कि कोई issues है, पक्ता, अब गईस, इस 4, 2, I am giving you time till 4, 10, टेक है न, 8 minute है, जो जो आप लोगों के नहीं आये थे, उसों धंग से पुरा कर पुरा करदना है आप लोगों को, यह था कर दा, यह नहीं था, यह फूर्थ का दाने शाथ है, यह थर्ड का, देख रहों बच्चा हमने, हाँ, yes, इस जाइ, यह थाया है, बच्चा है, यह थाया है, यह थाया है, जो आपगों को, कौन सा टाइम बेस नहीं आ रहा है क्या तुम्हें वो प्रोबाबिटी चाह रहा है इसका एक वैसे टाइम बेस आना चाहिए प्रोबाबिटी नहीं आ जाता पर ठीक कोई बात नहीं है और हां वह वह पट्रओं कि काश होता है था था नियुक्त अ कि अ प्रप्रीज बात है नहीं जब जाए नहीं एक स्लूशन इमने से वी वह जाए है क्या हो गेचा मेना वो चार्जिंप लगाओ है में रना आक्षे में ब्रड़ हो जाता है उसका नहीं बोल रहे हैं लो मुझे आई देन शाया आई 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 सब्सक्राइब हां क्रेश बोल बटा ना इंद वाले एक बार सॉल्व करके बता सकते हो गया हाओ देख अब यह एरिया का फंक्शन बना है कुछ 36yx प्लस 4x प्लस 26 मैंने डिफ्रेंशेट लिया गए उसको 4x स्क्वेर इस इकोशू 36x स्क्वेर इस इकोशू 9 एक्स या माइनस 3 होगी माइनस 3 तो वैसी रिजेक्ट हो जाएगी मार्जिन के नोट भी निगेटिव के कारें अब मैंने एफ डबल डाश एक्स लिया है बटा ठीक है 72 by x3 यह हो जाएगा x इकोशू 3 जब डालूँगा मैं तो वो positive answer देगा तो इससे at x इकोशू 3 तरह minimum आने वाला है काम गतम ठीक है तो पीछे ना answer 5 और 10 दिये तो पेटा x की value 3 आई यह था length of breath उससे निकालेगा अगर तू तो तेरे यह है न तो यह क्या 5 यह हो जाएगा तेरा किता 3 था नो 6 प्लस वो 10 समझा अच्छा 5 बढ़ सकते आगे कोई कर रहा है बीबी तो बहुत तो मैं 3 में देता बचे हुए सर पर जो question अपन कर रहे थे हा करेश उसमें तो अपन original में डाल रहे थे ना अपन जो XN 18 by X step जो ले थे थे अपन से एक निकाल के रुख जाए थे क्रेश वो फाइल आपन देख भी नहीं रहे थे उसमें कि उसने फाइली क्या पूछा था हो सकता है वहापे भी उसने शीट के डिमेंशन पूछे हो यह देख जा देख वाट अपन दमोस्ट इक्नोमिकल डिमेंशन ने पड़ेगा यह पर भी X प्लस 4 निकालना पड़ेगा देख X की वाइव किती आई है उसकी X 12 आया है देख यहापे भी निकाल रहे उसने पूछा ओफिए काबरा तरह जब हो जाएका था बताना बटा चला अब ओई नाइस एक्जांपल एक्जांपल नबर फाइव लास्ट यह सेंटर पॉइंट के इसमें इसी पाटन का डेटा चेंज है के क्वेश्चन पूचा गया था तो प्रक्वेश्चन पढ़ो और कोई भी मुझे वो नहीं वो ओफर समझाओ मुझे तो सब्सक्राइब तो माइग क्वेश्चन इस अगर मान लो एक सो बीस लोग जा रहे है तो पर परसन कॉस्ट इतना आने वाला है 128 हाँ सब्सक्राइब चोटे मुटे जो कंफूजियों जैसे लाहूटी अने बंसाली को हुआ है तो पहले 100 लोगों का 136 रूपीस का है तो मेभी ऐसा कूछ है कि 100 तो मिनिमम जाई रहे उसके बाद में जितने 10-10 के और ग्रूपस आएगे तो ऐसा नहीं कोई 4 लोग आ गए उठा के नहीं ऐसा कुछ होगा 10-10 के आने पड़ेगे जैकर एक और 10 का ग्रूप आ गया तो अब 110 लोगों गए और सबका 132 रूपीस पर परसन पड़ेगा ऐसा नहीं कि पहले 100 का तो 136 लोगा ति बचे पे 10 लोगों जो रहेंगा उनको 132 लोगा नहीं उपर 110 का 132 ऐसे अगर दो 10-10 के ग्रूप अगर आ गए होते तो टोटल 120 पैसेंजर हो रहे होगे बढ़िया पर परसन कितना जाएगा 136 माइनस 4 माइनस 4 ऐसे करके समझाए चीज अब देखो इसमें भी क्या इश्यू है ना यह मुझे तुम्हारे एक्कनॉमिक सी भाषा में समझता नहीं है बट और जैसे जैसे वॉल्यूम ऑफ सेल्स बढ़ता है कॉस्ट घटना शुरू होता है पर तो डिरेक्ली प्रपोर्शनल नहीं होता यह चीज़े कि अगर मां दस परसेंट लोग बढ़ गए तो दस परसेंट कॉस्ट घट जाएगा नहीं क्योंकि अगर 100 परसेंट लोग बड़े जा रहे है बड़े जा रहे है कॉस्ट एक पर आके फिक्स हो जाएगा ऑपरेटर का बट तुम उसका सेलिंग घटाए जा रहे हो तो यह एक ट्रिकी सिचुएशन है ठीक है ना अब इसको सवाल फरके मैं समझाता हूं फाइनली आंसर इसका और यह बहुत बढ़ि अगारों में 10-10 लोगों के एक्स ग्रूपस हाई होगे 100 तो थे ही, 10, 10 के x है तो 100 प्लस 10x, तो implies अब मेरा cost per person 136 होना चाहिए था, बढ़ हर 10 के group के लिए 4 उपय काम करने आल था, तो x groups आ है, तो minus 4x, तो implies, total cost क्या हो जाएगा, total passengers multiplied by cost per passenger, तो 100 प्लस 10x multiplied by 136, sorry, minus 4x, खोल जाता हूँ मैं 136 00, minus 400 x, plus 136 00 x, minus 40 x square, which is something like 136 00, plus 960 x, minus 40 x square, ये मेरा क्या हो गया है, total cost बोलने की जगब, total revenue बोलना चाहिए मैंने, for the operator, ठीक है न, अब मुझे ये maximize चाहिए, if I am not wrong, तो ये मेरा f of x था, मैंने f dash x किया, तो ये आ जाएगा, 960 minus 80 x, इजी को शूद दीड होगे था, x ही आ जाएगी 12, ठीक है रहा, तो हर, एक और double differentiate किया मैंने, तो आगे minus 80, तो at 12, negative दे रहा है, तो 12 पे तुम्हें maxima मिलेगा, अगर मालनों तुम 13 group लेके जाओगे तो तुम्हार revenue कम हो जाएगा, और 10 या 11 group लेके जाओगे तो भी तुम्हार revenue कम हो जाएगा, situation हो जाएगी, समझाए चीज़ क्या हुई है, अब उसने मांगा क्या है, find the maximum number of passengers that will maximize ये, हाँ, तो तुम्हारे कितने groups आने चाहिए थे, 12, तो 120 passengers प्लस 100 passengers, बतब 220 passengers आगर रहे हैं, टोटल मिलाखे, तो उसको फाइदा हो जाएगा, समझाए चीज़ क्या हुई है, पक्का, बुक में तुम्हारे question खुला रहें दो, solution मैंने आपर इसलिए रखाए कि कुछ भी तुम लोग को लिखने का छोटकन-फुटकन issues आए, तुम यहां से देख रहे हैं, चापना मत दाइन लिए, अगर exact 12 वाले आ गए ने, 220 लोग आ गए, जो operator है उसको सब चादर revenue मिलेगा, पैसा, अगर 13 आ गए थोड़ा कम मिलेगा, 11 भी हो जो थोड़ा कम ही मिलता, ऐसा है, अगर बाग कम मは यहां से आए, अगर हां, ज्या त मैं कम ही नktóста, नहしा लिएी दिया कि लेता हैं,ואं यहां से किसे सकती हैं, और दिया का उनले आए ने, ätzको मिलेगे थोड़ा कम मिलेगा हैं, उनले गाए हैं वाले प्रे दाष्ओता हैं, से आगर में यहां आए हैं, से हर योग बाते नहीं बिटा बाते नहीं बाते नहीं बाते नहीं है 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 हाँ बाते नहीं है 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 बाते नहीं कुछ नहीं हिंट देता है अपने को बाते नहीं है बाते नहीं है यह पर आर का है पहले आप लोग ना सिर्फ इतना निकाल लो फिर अपने नेक्स चीश बागे बड़ेगे ठीक है ना सर वी स्क्वेर कैसे आया यहां पर दिया है ना बिटा the cost of running the cost of fuel for running a train is proposed to square of the speed अच्छा ठीड कि अच्छा बटा चापमत चापमत खुचा का बचाट यह क्या है यह क्या है आज की है ना प्रेटी की है आज की रोज़ी वह एक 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 स्रेज में खतम हो जाएंगी भाई हो वह ती महेंगी वुक रहती है सब इसी को शूब के बी स्कुर्ट अग उपर गोलेगा proportional v square प्रपोर्शनल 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 k is the constant of proportionality झाल झाल चलो, अब आके रेखो, अब ये रेखो, अपने को ये पर आर का है, अगर मैं 10 घंटे चलाओ, 3 by 16, 20 by into 10 करना पड़ेगा, तो मुझे जर्नी का टाइम पीरिड भी पता सरना पड़ेगा, फिस स्पीर से पास चलेगा क्या, नहीं, तो मैं डिस्टेंस को अभी के लिए D मान ल स्पीड, तो D upon V हो जाएगा, तो अब देखो, मेरा total cost of fuel कितना हो गया है, ये पर आर का था इतना, और इंटु टाइम जितना भी है वो, 3 by 16 V square, ये था पर आर का cost, इंटु मेरा कितना टाइम चल रहा है, D upon V, which is equals to, 3 by 16 V into D, ये हो गया तुम्हारा पहला, किसी को कोई इसम अब नेक्स चीज क्या दी भी और, what is the most economical speed, if the fixed charge R, तीन तो रुपे पर R also, अब मुझे और साथी जात में पर R कितने देने के है, तीन तो रुपे भी देना है, तो जो जो ये तो cost of fuel था, the cost of fuel, fixed charge इतना है मेरा, तीन तो रुपे पर R, मेरा एक घंटे का, कितने घंटे टा V, plus 300 D upon V, पीड़ा प्लीज यहां पर ध्यान रखो, D is a constant, आप लोगो नाक्पूट अकोला जाना था, distance change नहीं हो जाला है, तुम speed कम ज़्यादा कर सकते हो, एक बार के लिए यह वाला समझोए को बार, मैंने बोल जाए distance जो भी हो D होगा, तो time क्या जाएगा D upon V हो प्लस 300 पर घंटे का मुझे maintenance charge, मतल्ल मान लोग उस तो भी staff आफ होगे तो पर आर 300 पर जाता हूं, तो क्या जाएगा उसा fixed cost, 300 into time which is D by V, तो total cost जाएगा 3 by 16 VD that is cost of fuel plus fixed charge which is 300 by 300 into D upon V, एक बार यह इतनू सा कर लो आप लोग जाएगा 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 जाए झाल झाल क्या बढ़ाम कि देख एक घंटे का अगर दस लुपर लगता है तो चार घंटे के कितने लगए तो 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 एक घंटे का था 3 x 16 B2 तो तो टाइम कितना है D Ю यह युँदि तो इसको मल्टिप्लाइ करेगी तो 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 फ्यूल का कॉस्ट चाल एगा झाल देखो अब, तुम्हारा cost का आगया है function, अब सुनो, अब ना, तुम लोग यहाँ पर जगर छोड़ना शुरू करोगे, और इसके आगे का खुद से solve और शुरू करोगे, मैं functions बनाने तक है आप लोगों का help करने वालों आपसे, ठीक है, तब देखो, यह cost function आगया है, इसमे d constant है, एन्हें मैं एक बाद करके रिखा जिता हूँ, बढ़ तुम लोग अभी नहीं करोगे, तुमको time उस चीज़ का इदर रहा हूँ मैं, तो अब मैंने differentiate किया उसको, with respect to v कर रहा हूँ मैं, तो 3 by 16 d minus 300 d by v square, इस equals to 0 करूँगा मैं, मैं वादे 3 d common निकला मेरा, तो बजा तो यह तो 0 वैसे ही हो जाएगा, तो 1 by 16 is equals to 100 by v square, तो v square equals to 600 आजाएगा, तो v की value यह तो 40 है, minus 40, obviously minus 40 possible नहीं है, यह आगया, अब तुम लोग करोंगे क्या, double differentiate, जैसे double differentiate करोगे, तुम लोग अपना answer डालके देख लोगे, वो आएगा negative, आज पॉसिटिव आगा स्री, और उसके बाद में तो तुमारा minimum cost ले 40 के इसमें चलाना पड़ेगा, समझाएगे, next, अब गई, एक बार यह question मन में पढ़ लीजे, यह अच्छा है, इसमें एक चीज है क्या, नहीं, फाइन, एक बार यह पढ़ लीजे मन में बढ़ा, इफ वो के लिखा हुए बटा वो वर्ड क्या है, इफ डाश फेंसिंग, इफ नो फेंसिंग इसे पर हाँ, अब देखो, यहाँ पर क्या दिया हुआ है, अग गिवन रिक्तांग्यूलर एरिया, बाद एरिया फिक्स है, मतलब आपने मानलो दस एकड़ी जमीन खई दी भी है, तो एरिया फिक्स उसको चेंज नहीं कर सकते हो, यह मानलो यह है रिवर मेरा, यहाँ पर एक रिक्तांग्यूलर ब्लॉक ले रहा हूँ, मैं दस एकड़ का, जो ए अभी के लिए एरिया, ठीक है न, यह मानलो कुछ अभी के लिए एक्स है, तो यह हो जाएगा मेरा ए अपन एक्स, यह भी एक्स रहेगा, मैं को यहाँ पर तो फेंसिंग की जरूपान नहीं है, तो मेरा फेंसिंग कितना आएगा, एक्स प्लस एपन एक्स आएगा, मुझे क्या पूछा गया है उसका आगे, यह इतना फेंसिंग लगने वाला है, अब मुझे इसका मिनिमा चाहिए, ठीक है, यहां तक है ठीक है, तो यह हो गया है, 2x प्लस a by x, अब मेरा f' x हितना हो जाएगा, 2 minus a by x square, ठीक है, which is equal to 0, तो 2 is equal to a by x square, तो x square is equal to a by 2, तो x is equal to under root of a by 2, वो plus minus में आएगा, minus वाला reject हो जाएगा, तुम्हार अब यह आगया x, तुम्हें double differentiate भी कर लिया, चलो ठीक है, f double dash x, वो negative वाला reject क्यों पता हैं, तुम लोगों को dimension के नोट भी negative, तो उसको differentiate करने पर आजाएगा तुम्हारा 2a by x cube, यह डालोगे खुद positive तुम्हारा सब cube भी positive, कुछ तो भी आएगा, अब पॉसिटिव भी रहेगा, तो implies at x is equal to under root of a by 2, you get minima, मेरा question यह नहीं है, अब मुझे dimensions बताने क्या है, तो मान लो यह था मेरा, यह breath था न, हाँ, my breath जो कि x was under root of a by 2, my length is what, a upon x, तब a divided by root a by 2, which is a multiplied by root 2 by root a, एक सुझाएगा, मैंको लगता है कुछ गलती हुई है क्या, देखो एक बाइक बाइक ले, तो अब यह यह कटके राशनलाइज रप करोगे, तो वह रहाएगा, अब देखो, इसको मैंने राशनलाइज किया अभी के लिए, तो यह जाएगा, यह यह 2 और यह 2 हो जाएगा, राशनलाइज़ाइज सी कहा है, तो यह जाएगा, तो नहीं है, रुको, कुछ गलत हो रहा है, एक चनके है गाइज, एक बाइक बढ़ा, यह जाएगा, देखो दो, x is root 2 यह है ना नई उसका x अलग है अपना x अलग है mostly हाँ उसका x अलग है अपना x अलग है पर अपना भी जो root 2 a यह आ रहा है न एक्समें रहा है एक्समें बस यह हुआ अपना 2x प्लस a by x डिफ्रेंशेट किया यह इक्वेट किया x को इस a by 2 x is equal to यह root a by root 2 f double x से फरक नहीं पड़ता है मुझे ब्रेथ मेरा x था लेंथ मेरा a upon x है तो मेरा अच्छे यह root 2 था यार एक्समें क्या मैं तो लिखा था कि शाहिए मुझे पता नहीं है अब लेंथ कितना हो रहा है मेरा a upon x हो रहा है जिस a divided by x in a root a by root 2 which is a into root 2 by root a which is root a नहीं into root 2 इसको अगर मैंने rationalize किया उपहँचे root 2 multiply करूंगा हाँ यह रहा हो गया करना था actual मैं given नहीं था अब क्वेश्चन आतना समझो एक रिवर है उसके अराउंड आपने कुछ ए एरिया या सो एकड़ के एरिया का आप लोगों ने नहीं से रहा हो function रगया रहा है 2x plus a by x differentiate किया एक्सी वैल्यों निकाला वह आया अंडर root of a by तो जिको root a by root 2 लिखा हूं जिसको तुम माप चाहो तो वहीं पर राशनलाइज भी कर सकते हो root 2a by 2 ठीक है तुम्हें double differentiate करके डाल के देखा वह आया positive मतलब यहां पर minimum मिलना आलता तो यह तुम्हारा क्या हो गया था बच्चा लो यह तुम्हारा breath अब length निकालना था length था a by x उसमें डाला तो length आ गई root 2a तो देख लो breath को into 2 करोगे तब यह कटके तब तुम्हों लेंग पहुचपा होगे तो बस तुमको वह शो करना था कि length test twice its breath एक बार यह पूरा को पूरा question कर लो whole solution डाइग्राम जरूर बनाना बच्चलो क्या बटा double differentiation का क्या किया मैंने double differentiate किया उसके अंदर a x जागा पर root of a by 2 डाला मैंने cube यूँ निकाला नहीं बट मैं को फट से दिख गया यह खुद positive था क्यूब भी positive रहेगा area भी positive answer मेरा positive रहेगा इसी लिए मैंने बोले हो minimum रहेगा हाँ बटा बोले है नभी जा जाड़े पांच चार्ट जाड़े पांच चार्ट कि तेरा length twice of breath है डिमेंशन ओफ यह पूरा पूरा तेरा land हाँ बटा बोलो सर इसमें अपन वो जो answer आ रहा है x is equal to उसको length माने breath माने कोई फरक नहीं पड़ता ना नई बटा उसको breath मानना पड़ेगा तेरा diagram में breath है क्योंकि along the length जो है तेरा वो river है या तो तू इसको x मान तो यह तेरा a upon x और यह भी तेरा a upon x पर तेरा function बनेंगा x plus 2a upon x जो उसने जो solve किया वो वैसा किया हुआ हूँ ठीकि बुआ समझ रहा है बटा बुआ समझ रहा है स्कूल वालने पूरे examples करवाए गया इस पूरी करवाए यहने homework ने class में बुछ रहा है nice सार सल्यूशन दिखाऊ ना एक ना जड़ा है बटे कि बखित்तों वड़रे दिए प्सक्राओ स्क्राइब है वालना पिटा से फिफ्ट और सिफ्ट क्वेश्चन याद हूमवर्क दे रहा हूं मैं बचाओ फिर अपने लोग कली देख पाएंगे यह पर एक कर लो कम्टीट अब जो नेक्स्ट वाले इसमें से आएगा ना उसमें एक छोटी ही नहीं चीज दीखनी है इसलिए मैं अभी करा नहीं तो अपना टाइम बचा हुआ है एक क्वेश्चन हो जाएगा बटो फिर कली अपने एक साथ देखेंगे तुमोर इस फ्राइडेग संडे को आल भी प्लान होपिंग कि यह पूरा कम्टीट खर जाए पन लोग ठीक है ना यह टॉपिक चाप्टर नहीं भाई संडे को डाही गंदे का रहेगा क्योंकि तुने ब्रेथ की वाल्यू निकाली है रूट ओफ टुए अपन टू तेरी लेंथ की वाल्यू रूट ओफ टुए आई है क्या एप अपौन टू रीणा अपन एप Overall हो टिखे सिरा ख़ें हया उखे एया इसकी जगर पर तु कि यह लगी वाल्यू रालिव टाल रहे है हां रूट टुए अपन टू था तो बंजाएगा ए इन टू टूब्ल पॉल रूट ढू रूट कू इसको राश्न स्गरूगा यह यह कट जाएगा ठीक है जिनका हो गया है देखें स्टार्ट लीवेंग पीटा पीज होमवक कर ली जाएगा दो ही क्वेश्चन से आप लोगों को होमवक फिफ्फ और फिफ और फिफ और जो भी था क्या था फिफ्फ और सिक्स